Hello everyone, welcome to channel with me Namrata और मेक it simple. तो आज हम इम्यूनिटी का ही टॉपिक है उसको कंटिन्यू करेंगे। ये हमारा इम्यूनिटी पे फिफ्थ वीडियो है। इसके पिछले के जितने भी वीडियोस हैं यानी कि फोर्थ वीडियो, सभी के जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो ये वीडियो देखने से पहले उन चारों वीडियो का देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, तो आपको समझने में आसानी होगी। ठीक है, तो आज का जो टॉपिक है जिसको हम सिंप्लीफाई करने वाले हैं वो है Antigen and antibody. तो मेनली हम फोकस करेंगे एंटीबॉडी पे, इसके स्ट्रक्चर क्या होते हैं, इनके फंक्शंस क्या होते हैं और ये कितने टाइप्स के होते हैं। तो फिर चलिए सिंप्लीफिकेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Antigen क्या होते हैं। तो हमने बताया है कि जब हमारी बॉडी में कोई फॉरेन पार्टिकल हमारी बॉडी में एंटर करता है, फिर वो माइक्रोब्स चाहे बैक्टीरिया हो या वायरस हो, फंजाई हो या कुछ भी जो फॉरेन पार्टिकल है जो हमारी बॉडी का पार्ट नहीं है, वो जब हमारी बॉडी में एंटर करता है तो हमारी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो एक्टिव हो जाता है। ठीक है, और इम्यून सिस्टम के एक्टिव होने से एंटीबॉडी का प्रोडक्शन होता है। यूजुअली जो है बड़े प्रोटीन मॉलिक्यूल्स या फिर पॉलीसैकेराइड या न्यूक्लिक एसिड जो होते हैं ये Antigen की तरह कार्य करते हैं। और जो एंटीजन्स होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, एक कंप्लीट और एक हैप्टेन। तो ये कैसे वर्क करते हैं चलिए हम देख लेते हैं।
कंप्लीट एंटीजन्स होते हैं वो होमोलोगस एंटीबॉडी के साथ ज्वाइंट करके एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करते हैं। ठीक है, तो इस टाइप के जो Antigen है उनके एग्जाम्पल है प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन और पॉलीसैकेराइड्स। ठीक है, अब हम जब पार्शियल या फिर हैप्टेन एंटीजन्स की बात करेंगे तो ये एंटीबॉडी का प्रोडक्शन नहीं करती है। ठीक है, ये एंटी माइक्रोबियल इम्यून सीरम में मिक्स होके एक स्पेसिफिक प्रेसिपिटेशन देती है जो कि एंटीबॉडी के प्रोडक्शन में हेल्प करता है। ये डायरेक्टली एंटीबॉडी का प्रोडक्शन नहीं करता है। ठीक है, इसीलिए इसे पार्शियल या हैप्टेन एंटीजन्स कहते हैं। ठीक है,
ठीक है, तो ये कुछ ओवरव्यू है Antigen के बारे में। अब हम बात करते हैं एंटीबॉडी के बारे
एंटीबॉडी को हम इम्यूनोग्लोबुलिन भी बोलते हैं।
में। तो जो एंटीबॉडी है जनरली वाई शेप का दिखाई देता है। ठीक है,
इम्यूनोग्लोबुलिन की बात करने से पहले हम थोड़ा सा इम्यूनिटी का ओवरव्यू देख लेते हैं। यहाँ पे मैं डिटेल में नहीं बताऊंगी, शॉर्ट में आपको बताऊंगी। इसके लिए आप हमारे पुराने वीडियोस की हेल्प ले सकते हैं अगर जिनको इम्यूनिटी कैसे रिस्पॉन्स करती है उनके बारे में अगर इन्फॉर्मेशन ना हो तो। और वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हमारा जो ये इम्यून सिस्टम है, ठीक है, जब कोई एंटीजेंस पैथोजेंस हमारी बॉडी में एंटर करता है तो फिर हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो एक्टिव होता है। ठीक है, अब ये सेल मीडिएटेड और ह्यूमरल टाइप के होते हैं। ठीक है, यहाँ मैं आपको शॉर्ट में बता दे रही हूँ। रिस्पॉन्स करता है हमारा सेल मीडिएटेड और दूसरा है हमारा ह्यूमोरल, ठीक है। सेल मीडिएटेड के अंतर्गत क्या आता है, यहाँ पे आता है आपका मैक्रोफेजेस, ठीक है, dendritic cell, natural killer cell, ये सब इसके अंतर्गत आते हैं। ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, ठीक है। जब हमारी बॉडी को डिफेंस करने के लिए जो एक्टिव होता है सबसे पहला सिस्टम वो ये है, ठीक है, जिसमें मैक्रोफेजेस वगैरह आते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं ह्यूमोरल की, तो इसमें आता है एक कॉम्प्लीमेंट सिस्टम और ये दूसरा होता है जिसमें एंटीबॉडी का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमारा बॉडी है वो रिस्पॉन्स करती है। तो जो antibodies है वो ग्लाइकोप्रोटीन मॉलिक्यूल्स होते हैं और जो एंटीबॉडी का प्रोडक्शन होता है वो मेनली प्लाज्मा सेल के द्वारा होता है, ठीक है। और थर्ड जो पॉइंट है, जो इसका स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि आप डायग्राम में देख रहे हैं, ये वाई शेप स्ट्रक्चर का होता है। और थर्ड पॉइंट है पैथोजन डिस्ट्रक्शन, ठीक है। तो जो हमारी antibodies हैं वो क्रिटिकल पार्ट है इम्यून सिस्टम का, ठीक है, क्योंकि ये स्पेशली रिकॉग्नाइज करती हैं और बाइंड होती हैं उस पर्टिकुलर Antigen से, ठीक है। जो एंटीबॉडी है स्पेशली डिज़ाइन होती है स्पेशल Antigen के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर Antigen के लिए एक पर्टिकुलर antibodies हैं जिससे वो बाइंड होके, चाहे फिर वो बैक्टीरिया हो चाहे वायरस हो, उसके साथ वो बाइंड होके उसका डिस्ट्रक्शन कर देती है, उसको डिस्ट्रॉय कर देती हैं, इसलिए ये स्पेशल होती हैं। एंटीबॉडी है उनका प्रोडक्शन कैसे हो रहा है, हम एक डायग्राम के वे में हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए ये हमारा Antigen प्रेजेंटिंग सेल है, ठीक है, ये हमारा Antigen है कोई, ठीक है। ये जॉइंट करता है हमारा टी सेल से, जो हेल्पर टी सेल होती है ना, उसके साथ ये जॉइंट होता है, ठीक है। तो ये हमारा टी सेल है, ठीक है। अब ये जो टी सेल है वो बी सेल को एक्टिव करता है, ठीक है। ये हमारा बी सेल जो है कुछ इसी टाइप की होती है, इसमें एंटीबॉडी प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो इस तरीके से जो हमारा बी सेल है वो एक्टिव हो जाता है। अब बी सेल के एक्टिव होने से क्या होता है कि यहाँ पे प्लाज्मा सेल जो होती हैं, प्लाज्मा सेल जैसे कि हमने पहले भी बताया कि एंटीबॉडी कौन प्रोड्यूस करता है, प्लाज्मा सेल करता है। तो अब ये जो प्लाज्मा सेल है वो एंटीबॉडी का जो है वो प्रोडक्शन जो है वो स्टार्ट कर देती है, ठीक है। जो ये एंटीबॉडी है वो Antigen से इंटरैक्ट करके इसका जो है डिस्ट्रक्शन जो है या फिर डिस्ट्रॉय जो है वो स्टार्ट करती है और इस तरीके से एंटीबॉडी और Antigen का इंटरेक्शन होता है। इम्यूनोग्लोबुलिन को शॉर्ट में IgG भी कहते हैं, ठीक है। तो जहां भी हम Ig लिखे इसका मतलब एंटीबॉडी है, इम्यूनोग्लोबुलिन, ठीक है। तो यहाँ पे मॉडिफाइड ग्लोबुलिन प्रोटीन होते हैं, इन्हें सरफेस Ig भी कहते हैं, ठीक है। ये बी सेल के जो है वो एक इफेक्टर प्रोडक्ट होते हैं, ठीक। तो अब हम बात कर लेते हैं कि antibodies जो है वो कितने टाइप की होती हैं। तो टिपिकली 5 टाइप के होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारा IgG, ठीक है। सेकेंड है हमारा IgM, third है हमारा IgA, fourth is IgD and fifth IgE, ठीक है। अब इनके कुछ सब क्लासेस भी हैं जिसमें IgG के और IgA के कुछ सब यूनिट्स हैं। तो जो IgG के हैं वो 4 सब यूनिट्स हैं और IgA के 2 सब यूनिट्स हैं, जिन्हें हम सब क्लासेस भी कहते हैं, याद रखिएगा। तो उसको हम देख लेते हैं क्या है, IgG1, ठीक है, IgG2, ठीक है। इसी तरीके से IgG3 और लास्ट वन IgG4, ये है IgA के। तो ठीक इसी तरीके से इसका भी सब क्लासेस है IgA1, ठीक है, IgA2, ठीक है। तो जो हमने पांचों टाइप के जो antibodies देखे, ठीक है, उनका जो स्ट्रक्चर होता है मेनली इस टाइप का होता है जो अभी मैं आपको समझाने वाली हूँ। तो आप इसको एक को समझ लीजिए, बाकी सारे टाइप्स को समझना आसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये है स्ट्रक्चर ऑफ एंटीबॉडी। तो आप जैसे कि हमने बताया था कि ये देखने में वाई शेप जैसा लगता है, ठीक है, तो ये वाई शेप जैसा स्ट्रक्चर ही है, लेकिन इसमें कंस्ट्रक्शन में जो उसकी यूनिट्स हैं वो बहुत डिफरेंट है, क्योंकि इनमें आधा पार्ट जो है वो कंसिस्ट रहता है, ठीक है, सॉरी कांस्टेंट रहता है, और जो आधा पार्ट है वो वेरिएबल रहता है। ये क्यों? क्योंकि इसको अपने सेल और प्लस Antigen के सेल दोनों सेल से इंटरेक्ट करना पड़ता है, दोनों सेल से बाइंड होना पड़ता है। तो जो बाहर के जो एंटीजन्स है वो तो डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं ना, उसको तो एंटीबॉडी को नहीं जानता है ना वो, तो उसके लिए ये हमेशा रेडी रहता है कि जैसे जिस भी टाइप का जो भी पैथोजन होगा उसके अनुसार हम अपने आप को बदल लेंगे या हम अपने आप को रेडी रखेंगे, ठीक है। तो इसलिए जो वेरिएबल साइड रहती है इसमें इतनी विभिन्नताएं रहती हैं, इतने टाइप के चेंजेस रहते हैं इसकी क्योंकि कोई भी आए उसके अकॉर्डिंग ये अपने आप को एडजस्ट कर लेगा, अपने आप को तैयार रखेगा, ठीक है, इसलिए ये रहता है। और ये कांस्टेंट इसलिए रहता है क्योंकि आधा पार्ट कांस्टेंट इसलिए रहता है क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर का है तो वो अपनी सेल्स को तो पहचानता ही है, लेकिन जो बाहर के सेल्स आ रहे हैं उसको नहीं पहचानता है, तो उसके लिए खुद को रेडी रखने के लिए आधा पार्ट जो है वो इनका वेरिएबल रहता है, ठीक है। तो हमने जैसे कि ये ब्लू लाइन से जो है वो बताया हुआ है कि कैसे ये दो पार्ट में डिवाइड किया गया है वाई शेप स्ट्रक्चर को। आधा पार्ट जो है वो वेरिएबल रीजन है और आधा कांस्टेंट है। ये क्यों है वो मैंने आपको बताया, ठीक है। अब इसमें जो है देख रहे हैं आपकी दो चेन्स हैं, ठीक है। तो एक होती है हैवी चेन और एक होती है लाइट चेन, ठीक है। तो ये जो जॉइंट हुआ है यहाँ से जो अंदर वाली जो चेन आप देख रहे हैं ये हैवी चेन है, ठीक है, और जो बाहर वाली आप लाइन देख रहे हैं ये है अपनी लाइट चेन, ठीक है। अब यहाँ पे चार्ज प्रेजेंट होता है, यहाँ पे नेगेटिव और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। यहाँ पे वेरिएबल को मैंने V से डिनोट किया है और लाइट चेन को L से, ठीक है। तो VL means variable light chain और ये है कांस्टेंट लाइट चेन। और इसी तरीके से ये वेरिएबल हैवी चेन का पार्ट है और ये कांस्टेंट हैवी चेन का पार्ट है। तो इसी तरीके से ये मैंने यूनिट्स में आपको बताया है, ठीक है। अब यहाँ पे चेन्स तो हमने बता दी और रीजंस भी हमने बता दिए कि वेरिएबल है, ये कांस्टेंट है, ठीक है। अब इस चेन्स को आपस में ज्वाइंट करने के लिए यहाँ पे कुछ बॉन्ड भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये SS bond दिख रहा होगा आपको हर जगह, कुछ इंटर और कुछ इंट्रा दोनों टाइप के बॉन्ड यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और ये बॉन्ड को हम कहते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड, ठीक है। अब इसी के वजह से ये दोनों जो चेन्स हैं आपस में जुड़ी हुई रहती हैं। जो लाइट चेनें होती हैं वो कप्पा या लैम्डा टू टाइप्स की चेन्स होती हैं, ठीक है। और जो हैवी चेन्स होती हैं इसके अंतर्गत म्यू, ईटा, गामा और एप्सिलॉन इस टाइप की सब यूनिट्स यहाँ पे प्रेजेंट होती हैं। पे FAB reason है और यहाँ पे है FC reason. जो ये FAB reason होता है इसी के टॉप पे Antigen बाइंडिंग साइट होती है जहाँ पे Antigen आके बाइंड करता है, ठीक है। और जो वो
FC reason होता है वो पैथोजन की सेल के सरफेस से बाइंड नहीं होता है, ये सिर्फ अपने जो सेल है उनकी सरफेस से बाइंड होता है। एग्जाम्पल के लिए बी सेल।
तो इसको अगर हम सिंपल डायग्राम बनाएं तो कुछ इस तरीके से होगा। ये है हमारा हैवी चेन, ठीक है, ये हमारा हैवी चेन। लाइट चेन को मैं किसी और कलर से बता दे रही हूँ, ठीक है। ये रेड कलर से मैं ये लाइट चेन को जो है वो ड्रॉ कर लेती हूँ, ठीक है। अब जो यहाँ पे प्रेजेंट होता है आपका Antigen बाइंडिंग साइट, जिस पे आके कोई भी जो Antigen है वो आके यहाँ बाइंड होता है। यहाँ पे डाइसल्फाइड जो बॉन्ड है वो यहाँ प्रेजेंट होता है, ठीक है।
और इन दोनों के बीच में भी, हैवी और लाइट चेन के बीच में भी बॉन्ड्स प्रेजेंट होता है। इस तरीके से हम एक शॉर्ट वे में एंटीबॉडी का जो है वो स्ट्रक्चर बना सकते हैं। I hope अब आपको एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर बनाना बहुत ही आसान लगेगा, मिनटों में एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर बना लेंगे। तो ये simple वे है जो आप तुरंत ही किसी को बना के समझा सकते हैं और ये आपका कंप्लीट स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब हम जो एंटीबॉडी के हमने टाइप्स देखें उसको हम एक एक करके देख लेते हैं। तो जो फर्स्ट हमारा टाइप है वो क्या है, IgA, ठीक है। तो इसके कितने यूनिट्स हैं, 2। तो अब हम इसको देखेंगे कि ये किस तरीके से इसका स्ट्रक्चर जो है वो बनता है। और लगभग सभी का जो स्ट्रक्चर है ना वो सेम ही होता है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से हमारा एंटीबॉडी था, ठीक है, एक ही, और ये अपना लाइट चेन, ठीक है। तो ये तो हमारा हुआ एक यूनिट, ठीक है। अब जो दूसरा यूनिट है वो भी यहाँ पे जॉइंट होता है, जॉइनिंग चेन जो है वो यहाँ पर प्रेजेंट होती है, ठीक है, इस टाइप से। इसको हम क्या बोलेंगे, जॉइनिंग चेन। ये चेन जो है दोनों यूनिट को जो है बाइंड करके रखती है। तो यहाँ पे हमारा दूसरा जो एंटीबॉडी है वो जॉइंट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा जो IgA का जो स्ट्रक्चर है एंटीबॉडी का कुछ इस तरीके से दिखता है। सिक्रीटिंग प्रोटीन कहते हैं, सिक्रेटरी एंटीबॉडी है, इसका प्रोडक्शन डेली बेस पे होता है, ठीक है। और ये कहाँ प्रेजेंट होता है, टीयर्स में, हमारे जो आंसू होते हैं उसमें, सलाइवा और ब्रेस्ट मिल्क। तो 10 to 50% जो है टोटल इसका अमाउंट है जो सीरम में प्रेजेंट होता है। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एंटीबॉडी होती है, ठीक है, सीरम में। सेकेंड टाइप देख लेते हैं जो कि है हमारा IgD, ठीक है, heavy chain, light chain and disulphide bond. जो IgD है वो 0.2% अमाउंट जो है वो सीरम में प्रेजेंट होता है, ठीक है। अभी हमने जो IgA देखा वो सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एंटीबॉडी था जो कि सीरम में 10 to 15% present होता है, ठीक है। अगला यहाँ पे देख रहे हैं कि जो ये IgD है वो मोनोमर के फॉर्म में प्रेजेंट होता है। IgD है बेसोफिल और मास्ट सेल के साथ बाइंड होता है और इनको एक्टिव करता है। किस लिए इनको एक्टिव करता है? To produce antimicrobial factor, to participate in respiratory defense in human, ठीक है।
ये function समझ में आया। बेसोफिल और मास्ट सेल के साथ ये बाइंड होकर इन्हें एक्टिव करता है। किसके लिए? ताकि ये सेल जो है ये एंटी माइक्रोबियल फैक्टर को प्रोड्यूस करे। किसके लिए? रेस्पिरेटरी डिफेंस के लिए, ठीक है। ये मेनली जो बी सेल होती है ना, बी सेल की सरफेस पे ये प्रेजेंट होती हैं, एज अ रिसेप्टर वर्क करती हैं। थर्ड टाइप पे देखते हैं IgE, heavy chain, light chain, bonds. IgE immunoglobulin है वो सिर्फ मैमल्स में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। और इनके पास जो इनका स्ट्रक्चर है उनके पास एक्स्ट्रा डोमेन जो है वो कंस्ट्रक्ट होते हैं कांस्टेंट रीजन में, ठीक है। तो जैसे कि ये मैंने एग्जाम्पल बताया हुआ है, डायग्राम बना के मैंने समझाने की कोशिश की है। फिर जो एक्स्ट्रा यहाँ पे ये जो डोमेन है ये प्रेजेंट होता है IgE में, जिसकी वजह से इसका जो स्ट्रक्चर है थोड़ा सा डिफरेंट होता है बाकी सबसे। हाइपर सेंसिटिविटी के दौरान जो कुछ सिम्टम्स समझ में आते हैं जैसे फीवर या एस्थमा, उस टाइम पे ये जो antibodies हैं वो हेल्प करती हैं। नेक्स्ट हमारा जो antibodies है वो है IgG, ठीक है। इसमें हमने देखा था कि इसकी चार सब यूनिट्स हैं। ये हमारा हैवी चेन, ये हमारा लाइट चेन, इनके बीच बॉन्ड प्रेजेंट होता है, ठीक है। Antigen की प्रॉपर्टीज क्या क्या है? ये 70 to 80% serum में प्रेजेंट होता है। ये मोस्ट इफेक्टिव कंप्लीट एक्टिवेटर होता है, ठीक है। और यही जो इम्यूनोग्लोबुलिन है यही प्लेसेंटा से ट्रांसफर होके फीटस तक पहुंचता है, जिससे इसे हम ट्रांसफर प्रोटीन भी कहते हैं, ठीक है। इनमें opsonzation का कैरेक्टर होता है। opsonzation क्या होता है ये हम अभी बताएंगे, तो आप वहां से समझ लीजिएगा। तो जो हमारा लास्ट इम्यूनोग्लोबुलिन है IgM, ठीक है, ये बी सेल रिसेप्टर की तरह कार्य करता है। इसका जो अमाउंट है वो 5 to 10% है, ठीक है। ये थर्ड मोस्ट कॉमन सीरम है, ठीक है। और ये 5 मोनोमर यूनिट उनको आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा जोड़कर ये कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर बनाता है। जो इम्यूनोग्लोबुलिन है वो IgG से ज़्यादा एक्टिविटी शो करता है, ठीक है। और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है ADCC hyper sensitivity में, ठीक है। opsonzation क्या होता है? मान लीजिए कि ये एक Antigen है, ठीक है। अब ये Antigen जो है वो एंटीबॉडी के साथ इंटरेक्ट करेगा। ये एंटीबॉडी के द्वारा कोट कर लिया जाएगा चारों तरफ से, ठीक है। अब ये क्या हो गया कि जो Antigen है वो एंटीबॉडी से चारों तरफ से जो घिर गया है, ठीक है। अब इसको जो है हमारा फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जो है वो यहाँ पे चालू होगा और इस सेल का फेगोसाइटोसिस होगा, ठीक है। तो फेगोसाइटोसिस तो नॉर्मली भी हो जाएगा कि Antigen आया और डायरेक्टली उसका फेगोसाइटोसिस हो जाएगा, लेकिन जब इसको एंटीबॉडी के द्वारा जब चारों तरफ से कोट कर लिया जाएगा तो उसका फेगोसाइटोसिस करना और ही आसान और बहुत ही इफिशियंट होगा, बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। जैसे कि हम नॉर्मली समझे तो अगर हम दाल बनाते हैं तो वो भी तो हम खाते हैं, लेकिन तड़का लगाएंगे तो और ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। उसी तरीके से जब हम Antigen जो है उसको अगर नॉर्मली फैगोसाइट कर रहे हैं तो भी हो ही जाएगा, लेकिन एंटीबॉडी जब उसको कोट कर लेती है वो बहुत ही अच्छे तरीके से उनका फैगोसाइटोसिस होता है, ठीक है।
तो ये था हमारा सिंप्लीफिकेशन एंटीबॉडी के स्ट्रक्चर पे। I hope आपको ये सिंपल लगा होगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पे पसंद आए, यूजफुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा, उसको शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। साथ ही बेल आइकन को भी हिट करिए ताकि जब भी हम नए वीडियो डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you so much for watching.